हे गिर जाके लाली का जानम सबसे पहली तुम्हे मनाई रागे रागे नी मात सारदा बसो हमारे कंठे में आए धाया दोज की पावन गाथा संजो आज रही है गाये ते उहारे बढ़ा ही पावन जिसको भाईया बेहन मनाई कार्टे के मास की सुल्क पक्ष में ति थी दुतिया की रह बतला यही वो पावन दिन है भगतो भाईया दोज गई के हिला इस दिन बहने भाई के लिए अपना अपना प्रती रखा आए भाईया बेहन यमना में नहाके यमना मा को सी से जुकाए भाईया बेहन यमना में नहाके भाईया बेहन यमना में नहाके यमना मा को सी से जुकाए भाईया की लपी उम्र के लिए करे कामना बेहने जा चोक पूरती है आंगन में देती रंगोलिया सजर हर बेहना अपने भाईय को चंदन रोरी दिलक लगाई फिर बेहने अपने भाईय को देती है मिस्तान खिला छूके चरण बेहन के भाईय लेते है आजी से दुआय फिर भाईया अपनी बेहना को देती है उपहार बता दीपावली के बाद दूसरे दिन ही भाईया दोजे मनाए हर्थ ओरी उल्लासों के संगे हर्थ ओरी उल्लासों के संगे हर्थ ओरी उल्लासों के संगे दोहारे मनाया जाय कद से शुरू हुई है भगतों भाईया दोजे रही समझाय अमें पुत्र थे सूर जेव के यमना थी पुत्री बदलाय अमें राजी अपने कारों में उल्जे रहते बहुत बता देहनाय अमनाय अपने भात को बारे बारे ये कहके बुलाय भाया तुम प्यारी बहना पे धर पर काही आते ना दे जाते हो खूब दिलासा कई दीने है बरस बिता लेकिन अमना से मिलने को यम को समय नहीं मिल पाई एक बार तो बहन किखा तेरे यम राज ने किया उपाई एक बार तो बहन किखा तेरे एक बार तो बहन किखा पर या मेराज ने किया उपाई मुक्त कर दिया या मेराज ने सभी नरक बादियों को जाए अपनी बहना यमनागी के यमे राज घर पहुचे जाए अपने घर भाईया को देख कर यमनागाई खूब हरसा आय अच्छे अच्छे बस्त पहन ने पहना दिये कीमती हार एसे सजा दिया भाईया को जैसे कोई राज कुमार फिर भाईया को तिलक लगा कर लीनी उसकी नजर उतार अपने भाईया काया मुनाने दिया खूब या दरसत कार बहनाने पकवाने बनाए नीथे मीथे जाय के द्वार बहनाने पकवाने बनाए बहनाने पकवाने बनाए नीथे मीथे जाय के द्वार खूब खुसा मत की भाईया की उसके मन में खुसी अकार मेरा भाईया कई सालों से आयाय आज बहन के द्वार या मेराज खुस हुए देख कर बहना का ये साब ओहार तब बोले या मेराज बहन से मागो मन चाहा बरदान आज बहुत खुस हुँ में बहना तुम पर हो जाओं कुर्वान बोली महना इतना कर दो जो तुम से में करूँ बखान आज की दिन जो कोई महना अपने भ्रात को तिलक लगाए उस भाईया को लंबी आयू देनाया कालम रत्तु नाया आए उस भाईया को लंबी आयू उस भाईया को लंबी आयू देनाया कालम रत्तु नाया आए अज बहन ने अपनी खातिर मुझसे कुछ भी मांगा नाए बस भाईया की खातिर मांगा तू है बड़ी महान बताए अमेराज ने अमनाजी को जैदी ना बरदा ने बताए वो दिन था कारते के मांच की सुखले पाच्छ की दोज बताए भाईया दोज का ये दिन भगतो या में तुतिया भी किहलाए और एक भाईया दोज की लोग का था जो रहे सुनाए एक थी मूढ़ी मैया जिसके पुत्र और पुत्री मतला एक थी मूढ़ी मैया जिसके एक थी मूढ़ी मैया जिसके पुत्र और पुत्री मतला बेटी साधी सुधा थी जिसकी बेटा था क्वारा समझा बेटा बोला बूढ़ी मां से मैया दोज गई माया बेहना से हम दोज कराने मैया आज रहे हम जा बोली मैया उसके घर तो जाना तेरा थी कहना लड़ती और जगड़ती रहती तेरी बेहना तुझ से हाई लेकिन बेटा ना माना तो चल दीना घर बेहन के जाई रस्पे में एक नड़ी मिली तो बोली उस बेटे से आई बनके आई कालिम सेरा दूंगी तुझ को आज डुबाय बनके आई कालिम सेरा तुझ को आज डुबाय तब बोला बेटा न दिया से हाथ जोड़ी करशी से नबा तहली मिल आहूं बहना से लोटूंगा तब लेना डुबाय रस्ता दे दीना न दियाने बेटा पार हो गया जाई फिर आगे एक सर पे मिला तो बोला उस बेटे से आया जिवन के कालिम सेरा तक्सम सुझे फुसकारी लगाई देहना से तुम मिल आने दो बोला बेटा बेने उचार जब मैं बापस लोटूंगा तब महाराज तुम लेना था छोड़ दिया उसने भी उसको आगे सिर जल होडाया छोड़ दिया उसने भी उसको छोड़ दिया उसने भी उसको आगे सिर दलहनायाय बोलाय आज तुझे खाऊंगा लूंगाय अपनी भूग मिटाय फिर भी यही बोला वो सेर से तुम खा लेना सोक से आय पहले बेहना से मिल आऊंगाय अपना बचन लिभाय सेर सभी बच गया वो बेटा बेहना के घर पहुचा जाय काते रही थी सूत बेहन वो सूत बीच में तूटा जाय जब तक भाया ने द्वारे से बेहन को दिया वाज लगाय सूत बाढ़ने तक वो बेहना भाया से बोली है नाय क्योंकि सूत बांधते समय में कभी किसी से बोला न जाय क्योंकि सूत बांधते समय में क्योंकि सूत बांधते समय में कभी किसी से बोला न जाय तब भाया ने सोचा मन में माने कहा बहुत समझाय पर मैं ही माना ना मा की कोई बात रहा पछताय बेहन हमारी पेसे वाली मैं गरीब ही थे राजा लगा लोटने अपने घर को तब तक बहन गई थी आय वो अपने प्यारे भाया को ले गई अपने संग लिवाय आदर बहुत किया भाया का तरीब छोना दिया बचाय भाया दोज करीब हिनाने माथे रोरी तिलक लगाय कुछ दिन भाया प्रेम पूर बखे कुछ दिन भाया प्रेम पूर बखे कुछ दिन भाया प्रेम पूर बख रहा बहन के घर ही जाए फिर भो अपनी बेहन से बोला रहा हूँ अब मैं घर को जाए तब पहनाने यहूं भी सिकर उसके लड्डू दिये बना रख दीने उसके थेले में और बिदा कर दिया बता उसमें से थोड़े से लड्डू बच्चों के लिए लिए बचा जब लड्डू बच्चों को दीने रहे हरे रहे के दिखना खोले के चाखी उसने दिखा उसमें साप फिश गया हा लटू गाड दी है वो सारे मन में गई बहुत घबिर आय फिर तो बहना दोडी दोडी पहुची भाईया के ढिक जा तिर तो बहना दोडी दोडी फिर तो बेहना दोडी दोडी पोँची भाईया के ढिग जाए उन लड़वन की सारी घटना भाईया को दीने बातना बेहना ने जहरी ले लड़ू खोद के गठा दी दबा जब पहना को प्यास लगी तो पहुची एक तालाब में जाए वहाँ उसे एक पूढ़ी माता बैठी हुई गई दिख्लाए उसने उस पूढ़ी मैया से पूछ लिया मा देओ बताए आप अकेली जो बैठी हो बीराने जंगल में आ गोली माता मैं हूँ विधाता सब के देती भाग बना एक पहन के भईया की मैं दात गढ़ रही हूँ मैं आए एक पहन के भईया की मैं एक पहन के भईया की मैं दात गढ़ रही हूँ मैं आए जिसने तो भईया के प्यार ने साप की हत्या कर दी हाई साथ घात है उसके उपर हो सकता है जान भी जाए बोली बेहना में ही अभाग में उस भईया की बेहन बताए बतला दो मा कोई तरीका भईया के लूप राण बचाए बोली मूढी मा बेहना से भाई को गाली देना जाए एसा करने से सब घाते हैं तो सकती है बिफल बताए इतना सुन कर फिर तो बेहना पहुची भईया के धेख जाए बोली भईया आभी द तूने बिस खाने से लिया बचाए बोली भईया आभी द तूने पहुची भईया आभी द तूने बिस खाने से लिया बचाए आगे मेरे काली खड़े हैं साप तेरे और नदी बताए बोली मिहना रुकना भईया अभी मास रही तेरे आए मास का तुकड़ा दूदे ओड़े नी लेकर गई वो घर से आए संगे चली अपने भईया के रहा से अरे उस खाने आए मास का तुकड़ा दाला उसने उसे मास में दिया लगा निकल गए फिर दोनों आगे मिला साप खुसकार लगा दूदे रख दिया उसके आगे साप दूदे में दिया लगा वहां से भी मच निकले दोनों आगे नदी मिल गई जाए वहां से भी मच निकले दोनों वहां से भी मज निकले दोनों आगे नदी मिल गई जाए बेहना ने फिर उस नदिया को एक ओढ़नी गई उढ़ाए पहुच गई अपनी घर दोनों भाई को गाली रई सुना बोली मा मैंने पहले ही मना किया था तुम को जाए लेकिन बेटा तूना माना लाया बेहन को संगल बार बोला भाईया तुन तू मैया बेहन बड़ी अच्छी थी हाई अब जाने ये से क्या हो गया समझ मेरी कुछ भी ना आ जब भाईया की साधी वाले तिलक चड़ाने को गया उस तीके में उसकी महना पैठी जब रने आ गया उस तीके में उसकी बहना उस तीके में उसकी महना पैठी जब रने आ गया लगी आच वहाँ धूधू करके दिया बहन ने उसे बुझा जब हो रही दूले की निकासी उसने भाईया रोका जा तीछे वाली धरवाज से बहन निकासी रही करा तभी मैं ने धरवाजा उखडा गिरा तूटके नीचे हाई सभी लोग बहना की बाते आपस में करते बतलाई भले ही गाली देती बहना पर भाईया को लेती बचा जब घर में नई दुलहन आई रात को बहना बोली आई भाईया भावी के कमरे में मैं भी खुद सोंगी जाए भाईया भावी के कमरे में भाईया भावी के कमरा में मैं भी खुद सोंगी जाए सबने सोच बिचारा फिर तो परदा उसमें दी लगवाई उसी रात उसके भाईया को एक सर्प ड़त ने गया या बंद कर लिया ताप को उसने एक सोकिरी में बत लाँ बेचिंता हो करके वहना सोई सुवह तेरे तक जाए मा सोचे बेटी सोई है उठेगी देगी सोर मचा जल्दी से रिस्तेदारों को विदा कर दिया माने जाए बेटी जब जागी तो बोली रिस्तेदार कहां गई जाए मा बोली मू चली गई है तेरे डर के मारे हाए मा बोली वो चली गई है मा बोली वो चली गई है तेरे डर के मारे हाए बेटी वे जिद करके सारे मेहमान लीने बुलगार इस्तेदारों को बेती ने सर्प दिखा कर दिया बता भाई के उपर साथ सिखाते अब तो साथो तल गई जा भाईया को गाली देने का मुझे बताया यही उपाई पता चला तो उस बेहना को सबने साबा सी दैजा भाईया की खातिर बेहनाने सही बुराई गोद बता ऐसी ऐसी होती बेहने भाई की खातिर जान गवाई रमेस भाईया को संजोने सिलक दो जी का जियां लगाई